नमस्कार किसान भाइयों, मैं सुशील कुमार आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल सेडेज एग्रीकल्चर में स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आज का जो हमारा विषय है बैगन में फल व तना भेदक इल्ली के बारे में, कि इसकी पहचान कैसे करें, इसका आक्रमण कब होता है, इसका इलाज क्या है, इन सब विषय पर हम लोग आज बात करने वाले हैं। तो किसान भाइयों, जैसे कि आप यहाँ पे फ़ोटो पर देख ही रहे हैं कि जो बैगन में फल भेदक या तना भेदक होता है, तो इसमें सबसे क्या होता है कि इसकी इल्ली है यह फूलों पे अंडे देती है और क्या होता है कि जब फल बड़ा होता है तब वह इसके अंदर उसे खा खा कर वो फल को ख़राब कर देता है। तो इसकी अगर हम पहचान की बात करें किसान भाइयों, तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इस कीट इस कीट के मादा मौत बैगन के पौधों की शाखाओं पर अंडे देती है। उसके बाद मादा हल्के पीले सफ़ेद रंग के अंडे अंडे पत्तियों की निचली सतह पर तने, फूल, कलिकाओं या फलों के निचले भाग पर देती है। उसके बाद अंडे से निकली हुई इल्ली 15 से 18 mm की लंबी हल्के सफ़ेद रंग की होती है, जो वयस्क होने पर हल्के बैंगनी रंग में परिवर्तित हो जाती है। अगला है कि वयस्क मौत सफ़ेद रंग के होते हैं, इनके पंख भूरे रंग के होते हैं, जिन पर बैंगनी या नीले रंग की आभा दिखाई देती है। उसके बाद अंडे से निकले हुए लार्वा सीधे फलों में छेद कर, कर करके प्रवेश करते हैं। लार्वा अवस्था का जीवन चक्र पूरा हो जाने पर ये तने, सूखी शाखाओं या गिरी हुई पत्तों पर प्यूपा निर्माण करते हैं। गर्म वातावरण की दशा में फल एवं तना छेदक इल्ली की संख्या अधिक होती है। तो दोस्तों, ये इसकी पहचान हुई कि कैसे कैसे अवस्था में ये लोग होते हैं। अब इससे जो हानियाँ होती है, तो इसमें जो हानि, सबसे पहले जो हानि है कि इस कीट के द्वारा हानि रोपाई के तुरंत बाद से लेकर अंतिम तोड़ाई तक होती रहती है। वयस्क मादा मक्खी पत्तियों की निचली सतह पर कलियों एवं फलों में पर अंडे देती रहती है। प्रारंभिक अवस्था में छोटी गुलाबी इल्ली रहती रह, रहती है एवं तने में छेद करके प्रवेश करती है, जिसके कारण पौधे की शाखाएँ सूख जाती है। उसके बाद इल्ली फलों में छेद करके प्रवेश करती है और गुदे को खा जाती है। दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे कुछ फ़ोटो देख रहे हैं, इसमें आपको यहाँ पर फ़ोटो पे समझ भी आ रहा होगा कि जो कैसे कैसे इसको डैमेज करता है। तो जो दोस्तों, इसमें क्या होता है, अब इसका जो नियंत्रण की अगर हम बात करें तो नियंत्रण के लिए हम क्या क्या कर सकते हैं कि एक ही खेत में लगातार बैगन की फसल ना लेते हुए फसल चक्र अपनाएं। मतलब जिस खेत में अगर यह बीमारी लग चुकी है तो उस खेत में लगातार बैगन ना लगाएं, वहाँ पे बैगन को छोड़कर अन्य फसल आप लगाएं। उसके बाद छेद हुए फलों को तोड़कर नष्ट कर दें। रोपाई के 35 दिन से बाद, 35 दिन के बाद से लेकर 15 दिन के अंतराल में ये स्प्रे का छिड़काव करें। उसके बाद कीट के प्रभावी रोकथाम के लिए कीटनाशक के छिड़काव के पूर्व छेद छेद किए गए फलों की तुड़ाई कर लें। मतलब अगर आप अगर स्प्रे करते हैं तो जो प्लांट है या फ्रूट है उसमें अगर इंसेक्ट ने अटैक कर दिया तो उन, उनको तोड़ के उन्हें हटा दें, उसके बाद आप स्प्रे करें। तो यहाँ पे कुछ इंसेक्टिसाइड है जो कि जिनके उपयोग करने से क्या है आप आसानी से इन कीटों से निजात पा सकते हैं। तो सबसे पहला है एजाडी रेक्टम जो कि एक प्रतिशत इसी में आता है, जो कि नीम तेल होता है, जिसे हम लोग तीन एम एल प्रति लीटर पानी से छिड़काव कर सकते हैं। दूसरा है एजाडिरेक्टिन जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत ये डब्ल्यू एस पी में आता है, जिसे हम लोग पाँच ग्राम प्रति लीटर पानी की में मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। उसके बाद क्लोरोपायरीफॉस ट्वेंटी ई सी का एक एम एल प्रति लीटर पानी में मिलाकर हम लोग इसका छिड़काव कर सकते हैं। उसके बाद डाईमेथेड थर्टी परसेंट ई सी सात एम एल प्रति दस लीटर पानी में मिलाकर इसको हम लोग छिड़काव कर सकते हैं। उसके बाद इमाबेक्टिन इमाबेक्टिन बेंजोएट जो कि पाँच प्रतिशत एस जी को हम क्या कर सकते हैं, चार ग्राम प्रति दस लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। उसके बाद flubendiamide twenty W D G साढ़े सात ग्राम दस लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। उसके बाद फोसालोन पैंतीस percent E C one point five M L प्रति लीटर पानी में मिलाकर इसका छिड़काव कर सकते हैं। उसके बाद क्विनालोफॉस पच्चीस प्रतिशत E C one point five M L प्रति लीटर के हिसाब से हम लोग छिड़काव कर सकते हैं। उसके बाद थायोडिकॉर्प पचहत्तर प्रतिशत डब्ल्यू पी दो दशम, दो दो दशमलव जीरो ग्राम प्रति लीटर इसका छिड़काव कर सकते हैं। उसके बाद थायोमेटॉन पच्चीस प्रतिशत ई सी एक दशमलव जीरो एम एल प्रति लीटर पानी मिलाकर हम लोग छिड़काव कर सकते हैं। उसके बाद ट्राइक्लोरोफोन, इसे भी पचास प्रतिशत इसी एक एम एल प्रति लीटर पानी से मिलाकर हम लोग छिड़काव कर सकते हैं। या ट्राइजोफॉस चालीस प्रतिशत E C two point five M L प्रति लीटर के हिसाब से हम लोग छिड़काव कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, यह वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ। अगर आपकी फसल संबंधी किसी भी प्रकार की समस्या हो तो उसकी, उसके भी हमें कमेंट कर दें, जिससे हम आपको उसके संबंधित सभी वीडियो यूट्यूब पर अपलोड कर सकें। तो आज का दोस्तों किसान साथियों, ये वाला वीडियो हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। धन्यवाद।